हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग आई होप आप सबी लोग अच्छे ही होंगे और कास्ट रहे थे लास्ट सेसन में हम लोगों है लुए प्लेच्ट कर तो ये टॉपिक असमें qe जैसा के आप लोगोंने पिछले लेक्चर्स में भी सुना है, इसमें भी सुन लीजिए, कि ये टॉपिक आप लोगों का गेट, ESU, या PSU, या इस्टेट एंड EJE में है, या और भी बहुत सारे आप लोगों के सेंटरल गवर्मेंट लेविल के जो इंजिनियरिंग सेक्टर के एक्जाम्स होते हैं, उनमें अच्छा खासा विटेज रखने वाला टॉपिक है, कास्टिंग, और आप लोगोंने खुद भी देखा होगा, मेरे बताने से भी क्या है, कि इससे रिलेटेड काफी किस्संस आप लोगों के एक्जाम्स में आते हैं, ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कुछ टॉपिक्स की, विच आफ दा फॉलोविंग पैटर्न इस स्यूटेबल फॉर मास प्रोडक्शन आफ एनी प्रोडक्ट, ठीक है, आप लोगों का यहाँ पर कौन सा पैटर्न है, जो के किसी भी प्रोडक्ट के मास प्रोड केविटी ऐसा बना है कि उसमें एक साथ कई प्रोडक्ट आप लोगों के बनके निकल आएं, समझ गए ना, यानि कि एक ऐसा पैटर्न है कोई, जिसका यूज करने से हम लोगों की एक साथ बहुत सारी, यानि कि नमबर आफ मोल्ड केविटी आप लोगों की वहाँ पर क्रि फ्रू कि आप लोगों की नमबर आफ मोल्ड केविटी वहाँ पर प्रोड्यूस हो जाती है, यहाँ पर आप लोगों का मैच प्लेट पैटर्न जो है, यह करेक्ट आंसर वाला है, समझ में आ गया, नेक्ट देखिए, दा परपज आफ चैपलेट इज, चैपलेट का क्या प मैंने पहले भी आप लोगों को बताया है कि जो आप लोगों का अंदर कोर होता है, जैसे कि यह आप लोगों का एक अंदर, फिर से बता देता हूं, देखिए, यहां पर यह आप लोगों का, मोल्ड है, इस में मोल्ड में आप लोग देख रहे हो, यह आप लोगों का यहां पर क्या है, मोल्ड केविटी है, इस मोल्ड केविटी के अंदर, आप लोगों का यहां पर है, एक मान के चलिए, एक कोर सैट करना है आपको, यह आप लोगों का यहां पर एक कोर सैट कर दिया हमने, यह आप लोग चाहों तो इधर मोल्ड केविटी को सो कर सकते हो, यह आप लोगों का यहां पर कोर है, और यह आप लोगों का यहां पर जो सो कर रहा है, यह वाला एरो, यह मोल्ड केविटी को सो कर रहा है, कि यह कोर वाला है यहां पर यह जो को रहे इसको सपोर्ट करने के लिए यहां आप लोगों के क्या लगा दिया है हम लोगों ने यह प्लेट्स लगा दिये है जिससे की एक्सिस स्मेत्रिकल इसके ये रहे अगर आप लोगों का मान के चलिए, यहां से मॉल्टन मेटल आया, मॉल्टन मेटल उपर से आया तो हो सकता है, कोर को नीचे खिसका दे, ठीक है, और जब नीचे बर जाएगा तो ऐसा भी हो सकता है, कि हाइड्रो इस्टेटिक फोर्स की वैसे कोर को उपर खिसकाना कि यहां पर कोर प्रिंट लगी होती है, इस जगह पर कोर प्रिंट आप लोगों की लगी होती है, फिर भी ऐसा हो सकता है, यह आप लोग जान लोग, समझ रहे हो, फिर भी ऐसा आप लोगों का हो सकता है, यह आप लोग जान लीगी है, यहां पर, ठीक है, और आगे की क्या है मोल्ड केविटी है इस मोल्ड केविटी में को फिट किया और आप लोगों का होलो कास्टिंग यहां पर प्रिपेर हो जाएगा तो परपज क्या हुआ को यहां पर चैपलेट का यह आप लोगों के चैपलेट्स है इन chaplets का परपज़ क्या हुआ आप लोगों का जो casting है उसको यहां पर support करना इसका परपज़ हुआ casting में स्रूड़ी जो core है ठीक है तो support the core core को support करने के लिए यह आप लोगों का यहां पर use होगा it is use to support the core core को support करने के लिए इसका use हुआ नेक्ट कुस्टन पर बढ़ते हैं वन डायरेक्शनल सॉलिडिफिकेशन कैन वी इंप्रूब यूजेंग देखिए यहां पर मैं आप लोगों को बता देता हूं जब आप लोगों का यहां पर कास्टिंग हो रहा होता है तो आप लोगों को यहां पर एक बात पता करनी है दे यह आप लोगों के यहां पर आप लोग एक बात देखिए यहां पर डायगोनली इस जगह पर अगर देखा जाए इस जगह पर अगर देखा जाए यह चीज आपको देख रही है ऐसे ही यहां पर इसको देखा जाए और ऐसे ही यहां पर इसको देखा जाए और यह वाली ज जो यह थो है यह उप लोगों का यह जब मोल्ड को डिजाइन करते हैं तो ऐसे वाल की थिकनेश जो है वहाप लोगों को कंट्रॉल करके रखनी पड़ती है यह सब फिर तो यहां पर आप लोगों को एक चीज़ पता चला एल-टू-इस ग्रेटर-दैन जब आप मॉल्टन मेंटल वो आप लोगों का कैसा रह जाएगा लिक्टी टेट में रह जाएगा क्योंकि यहां पर लेंथ कम है वालगी तो यहां की हीट छल्दी हो जाएगी तो आप लोगों का डायरेकसिनल तो इसके अंदर यहां पर हम लोगा देते हैं हैं इसके अंदर यहां पर हम लोग लगा देते हैं क्या यह बोले जाते हैं आप लोगों के चिल को बयांके चलिए यह होगा है आप यहां पर देखा कि छीजें क्या हो रही है यह आप लोगों की यहां पर हो और should यह आप लोगों की होगी है यहां पर चिल्स अभी जो चिल्स हैं यहां पर क्या करेंगी अभी जो और यह आप लोगों की यहां पर कितना थैं करें पूरा ल two हो रहा था fourteen और यहां पर यह जो थिकनेस यह हो गई आप लोगों की यहांपर कितनी ठोर यह आप लोगों का L UK को फोल हो गया frost का जो अजुद को संड के थिकनेस और करने के लिए हम लोगों का चिंद कर लिए चिल कुल हो जाए तो को सब्सक्राइब यहाँ प्लोगं का यह पूरे में अगर से बन मुश्था बूच है विए यह बात जल्दी कूल हो आप लोगों के बीच में क्या बंजाते हैं कोल्ड-सट में जाते हैं यह भी प्रॉब्लम एक होती है बीच में आप लोगों का सेप्रेशंस भी आ जाते हैं ठीक है लेयर टैप की भी बनी कुई देखती है तो इन सारी चीज़ों को और कम करने के लिए यहां पर इस डिस्टेंस से एक्यूवलेंट डिस्टेंस मानते हुए यहां से यहां तक इक्यूवलेंट डिस्टेंस मानते हुए आप लोगों ने यहां पर किसको ले लिया यह चीज़ आपको देखनी है यहां पर यह आप लोगों ने यहां पर देख लिया यह चीज आप लोगों की यहां पर क्लियर हो गई तो यह आप लोगों का यहां पर क्या बोला जाता है यह आप लोगों का बोला जाता है यहां पर पैडिंग क्या बोला जाता है यह पैडिंग बोला जाता है विल्द जाता है समझे न ये भी दार्यक्षनल स्लेडिफिकेशन के लिए और ये भी चिल्ल एंड मैट्रियल होता है न अद यहां लिख लो आप लोग यह बात कभी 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 पूछ याती है मैट्रियल the material of the are same as are same as the material of the chills and paddings are same as the किसके same होगा यहाँ पर same as the casting material कास्टिंग मैट्रियल के same as you होगा तो यहाँ पर chills and padding यानि कि D option आप लोगों का यहाँ पर correct होगा इसमें ठीक है तो यह आपका directional solidification के लिए यहाँ पर generally use होते हैं clear होगा है चिल्स and padding next देखिए ascend casting mold assembly is sewn in the given figure the element marked A and B are ठीक है तो यहाँ पर send casting है आप लोगों का जिसमें के mold assembly में आप लोगों ने यहाँ पर क्या किया है इसमें एक element को A से और एक element को B से आप लोगों ने यहाँ पर mark किया है तो यह थोड़ा सा अधूरा कुस्टन है इसको हम लोग पूरा कर लेते हैं अभी ठीक है यहाँ पर इसको पूरा कर लेते हैं इस तरीके का diagram ही मान लेते हैं हम लोग यह मान लोगो आप लोगो ठीक है यहाँ पर यह बाला जो पार्ट है यह आप लोगों का बोला जाएगा इस प्रियू इसको रनर भी बोल देते हैं कभी कभी वर्टिकल रनर और यार मैं आंसर क्यों बता रहा हूं यह पार्ट A है और यह पार्ट B है तो यहाँ पर A और B क्या है यह पार्ट आप लोगों का क्या बोला जाता है भी आइस प्रियू और यह पार्ट बोला जाता है आप लोगों का यहाँ पर राइजर यानि कि A आपका बोला गया इस प्रियू और B बोला गया राइजर तो इसमें डाइग्राम था जो कि इसमें नहीं है हो लेकिन हम लोगों ने बना दिया अब इससे आप लोगों का यह का अंसर आप लोग बढ़े असानी से यहां पर बता सकते हो यहां पर लोगों का करेक्ट होगा है नेक्ट देखिए अब क्या कह रहा है इन सॉलिडिफिकेशन ऑफ मेटल डूरिंग कास्टिंग compensation during solid contraction age ठीक है यह चीज आप लोगों को यहाँ पर देखनी है solid contraction में आप लोगों का यहाँ पर क्या चीज देखने को मिलने वाला है क्या चीज मिलने वाला है यह देखना है आपको in solidification of metal during casting compensation during solid contraction age यह चीज आपको देखनी है provided by the oversize pattern solidification of metal during casting compensation during solid contraction solid contraction के टाइम पर क्या होता है यह बताना है देखिए इस से पहले में आप लोगों को एक diagram यहाँ पर बताता हूँ क्या क्या चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखनी पड़ती है यह देखना है कि यह आप लोगों का यहाँ पर टाइम है इधर और यह आप लोगों का यहाँ पर टेंप्रेचर है यहाँ पर आप लोगों का है मेल्टिंग टेंप्रेचर यहाँ पर आप लोगों का तेमपरेचर और यहां पर है एटमसफेरिक टेमपरेचर। ती आर है रिक्रिस्टालियेशन तेमपरेचर। अब देखिए यहां पर कुछ चीजों को किस तरीके से हम देख़ना है यह देखिए यहां पर आप लोगों का यह जो होता है यह बोला जाएगा liquid shrinkage यह बोला जाता है आप लोगों का यहां पर solidification shrinkage और यह बोला जाता है आप लोगों का यहां पर सॉलिड के solidify होने के बाद मैं भी आप लोगों का contraction होता है recrystallization temperature के बाद समझ गए तो यह दौनों तो आप लोगों के ऊपर वाले जो हैं यह तो compensate हो जाते हैं किस से राइजर के बॉल्यूम में जो material आप लोगों का प्रजेंट होता है उससे मज़ रहे हो यह तो हो जाते हैं उससे जो बैटरियल आप लोगों के राइजर के वाल्यूम में प्रजेंट रहता है यह यहां पर एक्चुली में solidification of metal during casting compensation during solid contraction तो यह solid contraction की बात कर रहा है यानि कि solid shrinkage और contraction एक ही बात होता है यह आप लोगों का compensate किस से होता है यह आप लोगों को compensate किस से करना पड़ता है आप लोग अपने pattern का size कैसा रखते हो पहले से बड़ा रखते हो थोड़ा सा जब pattern का size बड़ा रखते हो तो वहां पर जब यह आपका material जो है shrink करता है तो यह चीज आप लोगों को वहां पर द यहां पे किस से होग ये चाप लोग देखिए और जिंकेज आप लोगों का यहां पे किस से और यहां पर होगा किस से यह चीज आप लोग देख लीजिये अ कॉलों अ जो है यह आप लोगों का होगा यहां पर किससे और साइज और पैटर्न का पता है कौन सा अलाउंस बोला जाता है ठीक है प्रोवाइड़ बाइद आप लोगों का इसका करेक्ट होगा कौन सा करेक्ट होगा इसका 95 का एक एक प्रोवाइड़ वाइदा ओवर साइज ऑफ पैटर्न अब नेक्स्ट कुस्ट्सन की तरफ बढ़ते हैं नेक्स्ट कुस्ट्सन आपका क्या कह रहा है दा पैटर्न अडॉप्टेड फॉर तोज कास्टिंग यह इस्टिंग नहीं है यह कास्ट रिकर देर आर समे पोर्संट विच आर इस्ट्रेक्शली वीक एंड आर लायक्ली डुब्रेक दा फॉर्स ऑफ रेेमिंग आर कॉल्ड्ट है यहां पई आप लोगों का जो पार्ट यहां पे क्या हो जाता है इस्ट्रेक्शली वीर हो जाता है रैमिंग फोर्स से ठीक है तो उसके लिए आप लोग क्या चीज़ यूज़ करते हो तो उसके लिए हम लोग basically क्या यूज़ करते हैं वहाँ पर follow board pattern का यूज़ करते हैं जिससे कि वहाँ पर आप लोगों का जो weak part है उसको break ना होने दे इसलिए follow of about pattern is used अब next देखिए आगए बढ़ते हैं हम लोग your plastic bottles are made वंपते है ओंड फिलास्टिक बोटल्स आप लोगों की किससे बनाई जाती है plastic बोटल्स आप लोगों की Blue molding से बनाई जाती है जिसमें कि आप लोगों का Airbnb होता है किस से बनाई जाती है यह ब्लो मोल्डिंग से भी बनाई जाती है तो यहां पर आप लोगों का इसका करेक्ट होगा देखिए विदा सॉलिडिफिकेशन टाइम का है यहां पर बहुत ही आसानी से हो जाएगा ठीक है यह आपको करा दिया जाएगा निमेरिकल्स अभी छोड़ रहा हूं मैं तो वह एक साथ लेने वाला हूं निमेरिकल्स का सेशन जैसे एक दिन और लिया था तो आप लोग इसको थोड़ा सा बाद में देख लेना नेक्ट देखिए विच आप फॉलोविंग पैटर्न मैटरियल्स आर यूजड इन प्रेसीजन कास्टिंग विच आफ दा फॉलोविंग पैटर्न पैटर्न मैटरियल आर यूजड इन प्रेसीजन कास्टिंग प्रेसीजन कास्टिंग में आप लोगों का कौन सा मैटरियल कौनसा है D? फ्रोजन मरकरी है तो उसके हम लोग या looks करते हैं फ्रोजन मरकरी जो होता है उसका हम लोग endlich इन सारी चीजों के लिए समझ गए प्रेसीजन के लिए हम लोग फ्रोजन मरकरी जोजार्श करते हैं एक तो और दूसरा आप लोग यहां पह गरता है अक है लेक iron a मोक आप लोगों के यह और आप लोगों को यह हाँ पर बताना है इस पैटर्ण पहला है आप लोगों के यहां पर जो यूज होता है वैक्स जान लखियेगाë दूसरा आप लोगों यूज होता है रेजिंद्स की तीसरा आप लोगों का यूज होता है असे प्लास्टिक और अरल जोता है प्रोजन है मरकरी अitel तो यहां पर आप का प्लास्टिक एंड फोजनमर करी डी औप जानी कि आपका बी ओप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा यह बात आप लोग जान लीजिए भी ओप्शन यहां पर आप लोगों का इसमें करेक्ट हो जाएगा next देखिए अब an expandable pattern is used in expandable pattern का मतलब मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है expandable pattern आप लोगों के वो होते हैं जिनमें की आप लोगों का एक बार casting करने के बाद उन्हें क्या कर दिया जाता है तो उड़ दिया जाता है तो श्लस कास्टिंग, squeeze casting, centrifugal या एंट्रीफ्यूगल नहीं है, centrifugal कास्टिंग है next आपका है investment casting तो investment casting में आप लोगों के expandable pattern ही यूज होते हैं जनली wax के, resin के, plastic के या फिर mercury के ये one time usable ही होते हैं एक बार यूज करने के बाद में इनको छोड़ दिया जाता है Dressing in Foundry Practice refers to ठीक है, Dressing in Foundry Practice refers to Dressing आप लोगों का Foundry में किस चीज के लिए किया जाता है यह बात आप लोगों को यहाँ पे बतानी है Dressing in Foundry Practice refers to तो यहाँ पे आप लोगों का यह चीज बताना है यह चीज आप लोगों को यहां पर बतानी है तो आप लोगों का जो ड्रेसिंग बेसिकली जो होता है तो मौल्टन मेटल जो होता है उसकी सरफेस पर जब कुछ जब कुछ आप लोगों का एयर एंट्रैप करके आता है तो उस एयर को एंट्रैप कर गी हुई जो एयर होती है उसको वहां से रिमूब करने के लिए समझ रहे हो जो फॉर्मेशन ऑफ उक्साइड्स जो हो जाते हैं उनको रिमूब करने के लिए हम लोग जनली ड्रेसिंग का यूज करते हैं रिमूबल ऑफ ऑक्साइट्स लेयर फ्रॉम दा कास्टिंग मैट्रियल ठीक है यह चीज है नेक्ट देखिए असरसन क्या कह रहा है Aluminium Alloys are cast in hot chamber die casting machine Aluminium hot chamber में होती है यह है दूसरा देखिए region Aluminium Alloy requires high melting when compared to zinc alloy ठीक है यह बात आप लोगों की बिल्कुल सही है zinc का जो होता है वो कम होता है melting temperature Aluminium का ज्यादा होता है और मैंने आप लोगों को बताया था hot chamber die casting में है hot chamber die casting जो होती है क्या चीज होती है यह देखना है ठीक है? Hot Chamber Die Casting जो होती है इसमें क्या चीज होती है यह देखनी है Hot Chamber Die Casting जो होती है आप लोगों की इसमें हम लोग क्या चीज देखते हैं यह आपको यहाँ पर देखना है Hot Chamber Die Casting और Cold Chamber Die Casting ठीक है? Hot Chamber Die Casting की बात कर रहा है हम लोग और Cold Chamber Die Casting की बात कर रहा है अब इसके बाद में हम लोग यहाँ पर Hot Chamber Die Casting में वो Material यूज करते हैं जिनका Melting Temperature कम होता है ठीक है? तो यहाँ पर आप लोगों को देखना है Hot Chamber Die Casting में कौन से होते हैं? Less Melting Point बारे के Low Melting Temperature जिनका होता है वो यूज होते हैं और Cold में कौन से होते हैं? जिनका High Melting Temperature होता है तो यहाँ पर आप लोगों का जो यह है Jink जो है इसका कम है यह बात तो रीजन तो आप लोगों का सही है लेकिन असरसन यहाँ पर सही नहीं है Aluminium Alloy जो हैं इनको हम लोग इसमें Cold Chamber Dicasting में यूज करेंगे तो यहाँ पर क्या हुआ? आप लोगों का A is False but R is True यानि कि D Option यहाँ पर आप लोगों का इसका Correct हो जाएगा A is False but D is True यह चीज आप लोगों की यहाँ पर होगी A False है लेकिन यहाँ पर आप लोगों का D True है Next देखिए Match List First with List Second and Select the Correct Answer Using the Following List यह चीज आप लोगों को यहाँ पर पता करनी है अब देखिए यहाँ पर आप लोगों का क्या चीज कैसे हो रही है Hollow State यहाँ पर Hollow State का मतलब क्या है? यह आप लोगों का किसकी बात कर रहा है? Hollow Casting की बात कर रहा है तो Hollow Casting यहाँ पर Centrifugal से भी होती है और Slust से भी होती है ठीक है? लेकिन यहाँ पर आप लोगों का Centrifugal जो होता है इसमें आप लोगों को एक चीज पता होनी चाहिए कि जब हम लोग यहाँ पर Centrifugal की बात करते हैं यह बात क्लियर करनी है यहाँ पर Centrifugal और Slust दोनों Hollow Casting की बात करती है लेकिन यहाँ पर इसने Hollow State तो कह दिया है लेकिन इसने यह नहीं बताया है कि Pipe है या क्या है तो यहाँ पर अगर Centrifugal में Pipe बगेरा हुए तो तो बनेंगे यहाँ राउंड और Cylendrical Shape के Hollow Sections जो होते हैं वो तो Centrifugal से आसानी से यहाँ पर बन रहा है अधर भी बनते हैं ऐसा नहीं है लेकिन कुछ ऐसा भी होता है जैसे कि Semi Centrifugal की बात करने लग जाओ आप ठीक है या फिर आप लोग वहाँ पर Full Centrifugal की बात करने लग जाओ या True Centrifugal की बात करो तो वहाँ पर Contradiction आ जाता है तो कुछ आप लोगों के जो प्रोडक्ट बनते हैं Centrifugal पर वो Solid भी बनते हैं समझ गए ना तो यहाँ पर आप लोगों का Hollow State जो है इसमें आप लोगों का यहाँ पर क्या आएगा Plus Casting आएगा कौम सा आएगा Plus Casting आप लोगों का यहाँ पर आएगा अब यहाँ पर यह कहरा है Dentors Dentors जो है यह आप लोगों के यहाँ पर किसमें बनते हैं यह चीज आप लोगों को यहाँ पर बतानी है ठीक है तो B का आप लोगों का यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर B का भी होगा का आप लोगों का इन्वेस्टमेंट कास्टिंग भी बनते हैं क्योंकि साइजिंग में छोटे भी उते हैं और प्रेसाइज भी बनाने डेंटर्स को ठीक है अब देखिए अल्यमीनियम एलॉय पिस्टन जो है यह वेसिकली ग्रेविटी डाई कास्टिंग से बनते हैं जो है यह ग्रेवि庭 अव्यक्ता है किससे इसे थी यह यह था आप लोगों का बनाया जाता है किससे की सैट आ अल् amarडर से रॉकर आर्म्स बंते है अंहीं इस देखिये इस दा करेक्ट स्टेटमेंट इनमें से कौन सा आप लोगों का करेक्ट statement है, यह चीज बतानी है, feed the casting at constant, give passage to the gases, compensate for shrinkage, avoid cavities, यह थोड़ा सा यहां पर अधूरा कुछ सन है, which of the following is the state correct statement for the use of gate, gate का use किसके लिए होता है, यह आप लोगों को बताना है, इसके हिसाब से फिर आप लोगों का, मैंने options के according ही बना दिया है, ठीक है, इसके हिसाब से आप लोगों का हो गया, a option correct, अगर मैं यहां पर कह देता, which of the following statement is correct for the permeability, give passage to gases, यह आप लोगों का हो जाता, इस तरीके से चीज़ हैं, आप लोगों को यहां पर देखनी पड़ती है, ठीक है, मैं अगर यहां पर कह देता, आप लोगों से, कि solid shrinkage, या shrinkage allowance, shrinkage allowance जो है, वो आप लोगों का यहां पर किसके लिए यूज होता, shrinkage allowance जो है, वो आप लोगों का यहां पर यूज होता, किसके लिए compensate for shrinkage के लिए, यह चीज क्लियर हो गई आप लोगों की, अब next हम लोग आगे बढ़ते हैं, one of the important advantages of metal patterns over wooden patterns is that it is readily available, it is easy to make, it is useful in machine molding, it is less costly, यह चीज आप लोगों को यहां पर बताना है, क्या important आप लोगों का example यहां पर होगा इसका, यहां पर one fifty का आप लोगों का क्या होगा, कि आप लोगों का जो wooden pattern है, इसके अलाबा अगर हम लोग यहां पर किसका pattern यूज कर रहा है, metal का, तो उसके क्या फाइदा है, तो यह आप लोगों का देखिए, readily available की बात करो, तो wooden का है, easy to make wooden का है, cost भी कम wooden की है, तो यह machine molding में generally wooden यूज नहीं होता है, वह metal होता है, इसलिए C option आप लोगों का यहां पर correct हो जाएगा, the empty portion of cupola above the preheating john is called ads, क्या बोला जाता है, empty portion जो है, यह आप लोगों का क्या बोला जाता है, slack, bro, billet, stack, तो यहां पर आप लोगों का stack जो है, यह correct option है, यहां पर D आप लोगों का correct option है, यह चीज आपको बताने हैं, ठीक है, D is the correct, next, देखिए, in sand molding, the bottom flask is called, sand molding में bottom flask जो है, यह तो आप आंक बंद करके बता दोगे, क्या बोला जाता है, drag बोला जाता है, मजगे ना, bottom flask is called drag, आप लोगों का जो bottom flask होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जनरली, drag बोलते हैं, next, देखिए, यहाँ पर, a third flask, sometimes huge between, cope and drag is called, वो क्या बोला जाता है, चीक, जैसे कि आप लोगोंने देखा होगा, एक side view बना लेते हैं, यहाँ पर, यह आप लोगों का top portion है, यह आप लोगों का मान के चलिए, यह फ्लास्क का mid बाला है, और यह आप लोगों का bottom बाला है, यह अपर molding flask आप लोगों का बोला जाता है, यहाँ पर, molding, flask बोला जाता है, और यह आप लोगों का intermediate, intermediate, molding, flask बोला जाता है, और यह आप लोगों का यहाँ पर है, क्या बोला जाता है, lower, molding, flask बोला जाता है, यह आप लोगों का बोला जाता है, cope, और यह बोला जाता है, drag, और यह बीच में जो बचा हुआ है, यह बोला जाता है, cheat, इस ही की बात की है इसने, sometimes use between cope and कोप एंडरेक्टि बीच में चीकी यूज हो रहा है तो यह आप लोगों का डी ऑप्शन हो गया है अब देखिए स्मॉल अमाउंट ऑफ कार्बानियस मैट्रियल स्प्रिंग्ल्ड ऑन दा इनर सर्फेस ऑफ मोल्ड के विटी इस कॉल्ड अब लोग जानते हैं है चोंसा है बेकिंग सैंड है यही आप लोगों का कार्बोनийस मेट्रियल है बेकिंग सैंड यह फी कोल भी बोलते हैं जो कि do पल्लोगों का यहां पर यूज होता है यह चीज के लिए रहोगी आप लोगों की यहां पर इस Premiere दिकात नहीं होगी अब यह आप पासेज इट इस दा अंसर अब देखिए यहां पर यह क्या किया रहा है दा एलाउंस देट इस प्रोबाइड़ टू कंपंसेट और दा कॉंट्रैक्शन ओफ मैटल डूरिंग इट्सॉलिडिफिकेशन इस नॉन एट्सॉलिडिफिकेशन के टाइम पर आप लोगों क जाता है स्रिंकेज एलाउंस बोला जाता है यहां पर भी ऑप्शन आप लोगों का इसका करेक्ट हो जाएगा नेक्ट देखिए अप्रोपर्टी ऑप सेंड बाय बर्च्यू ऑफ विच टेक्स अनी डिजाइड पैटर्न सेप अंडर प्रैसर एंड रिटेंस इट आफ्टर दा प्रैसर इज रिमूबड इज नॉन एज ठीक है तो यहां पर आप लोगों की सेंड की वो कौन सी प्रोपर्टी होती है कि पैटर्न को निकाल लेने के बाद बजूद भी वो आप लोगों की उस सेप को वहां पर अटेन करके रखता है तो यह बहुत ही आसान सा और अच करती है यह प्रोपर्टी ऑफ दा सेंड का कुस्टन यहां पर आप लोगों का हो गया ठीक है अब नेक्स्ट देखिए यहां पर ऐटर में को यहां पर बताना है यह आप लोगों का यहां पर प्रोवाइड किया जाता आप सह इतना पार्ट तो बस इतना ही है कामका लेकिन यह इतना यहां पर क्या देदिया, विया पर दे यह जो टेपर है यह आप लोगों का यहां पर जीरो से थ्री डिग्री भी दिया है कई जगे और कई जगे यह आप लोगों का हाफ से तू डिग्री भी दिया होता है वैसे जनरल यह वैल्यू आप लोगों का ज्यादा करेक्ट है और यह भी आपका कई जगे अंसर्स में आ चुका है तो इस allowance जो है यह आपकी cable vertical walls पर provide किया जाता है horizontal walls पर यह provide नहीं किया कर आया जाता यह बात आप लोग यहाँ पर जान लीजिए only it is provided on vertical walls तो यहाँ पर shrinkage allowance, machine allowance, draft allowance, chamber allowance तो draft allowance जो है यह correct answer होगा next देखिए the ability of the mold sand to withstand extreme temperature level is non edge extreme temperature level को withstand करने कhöry list होती है , वो बोली जाति है regulatoryness् owe here kya होती है ? lapse क्या होती है यह आप लोगों को यहाँ पर लिखना है Hey, the fact mines क्या होती है यह आप लोगों को यहाँ पर लिखना है, रिफ्रेक्टरिनेस क्या है, यह देखिए, It is the It is the capability capability to withstand It is the capability to withstand higher temperature it is the capability to withstand higher temperature ठीक है यह higher temperature को withstand करने की capability होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं refractoryness की property बोलते हैं इंदर भी ठीक है the purpose of providing a draft allowance on the pattern is draft allowance को यहाँ पर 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 प्रोवाइडिंग a draft allowance on the pattern is draft allowance provide कराने का जो परपज है वो क्या है to provide good draft on air in the sand molding to provide for distortion that might takes place to remove the pattern easily from the molding to increase the strength of the mold walls तो सबसे सही जो option है यहाँ पर यह C है तो आप लोगों के pattern को easily withdrawal करने के लिए हम लोग क्या प्रोवाइड कराते हैं तो यहाँ पर लिख लोगों का इजी बिड्रॉल के लिए तो यहाँ पर लिख लो यह तो होगया draft allowance के लिए और seeking allowance जिसमें हिला डुला के हम लोग अपने pattern को बाहर निकालते हैं देखिए it is it is used to remove the pattern it is used to remove the pattern easily from the mold मोल्ड से इजीली आप लोगों का pattern को बिड्रॉल करने के लिए जो यूज होता है वो seeking allowance आप लोगों का generally होता है तो seeking allowance क्या होता है जो आप लोगों का यहाँ पर जुदोर और म्हेंना दल करें साथ है इजीली बेट रॉल कर ले किसको किसको इजीली गड्रॉल करें जीली बिड्रॉल आफ दा फैतरर्न फ्रॉम दा मॉल्ड ही आप लोगोंIGHT होगा यहां पर सी ऑप्सन इसका करेक्ट हो जाएगा अब आज आप लोगों का इतना ही रखते हैं नेक्ट क्लास में हम लोग और चर्चा करेंगे तब तक के लिए आप लोग पीछे वाले जो लेक्ट्चर्स हैं अगर नहीं देखें उनको भी आप लोग एक बार कंप्लीट कर लीजिए और आगे हम लोग जो हमारा सेशन होगा कल मौर्निंग में उसमें हम लोग सोच रहे हैं 60 के आराउंड आप लोगों के कुश्टन्स लिये जाएं और कल कास्टिंग को मौर्निंग में कंप्लीट कर दिया जाए और मैं सोच रहा हूं 30 अफ नवंबर तक आप लोगों का ये 1000 वाला जो सीरीज है इसको कंप्लीट कर दिया जाए क्योंकि 400 के लगबग कुश्टन्स हम लोग कर चुके थे 400 400 मसीनिंग वाले में और यहां पर आप लोगों के यह जो कुश्टन्स हैं 1500-200 के लगबग हो जाएंगे इसमें फिर इसके बाद में 200 कुश्टन्स के राउंड हम फॉर्मिंग में कर लेंगे और 200-300 कुश्टन्स हम लोग करेंगे ठीक है तो बाकी क्या टाइम में आप लोग प्रेक्टिस करते रहिएगा और जुड़े रहिए अगर आप लोग मुझे अनकेडमी पर फॉलो करना चाहते हो तो आप लोग ऐसा कर सकते हो नासा टैन कोड का यूज करके पेड़ कोर्स भी कहेंगी ठीक है चलिए तो अभी के लिए यहीं पर हम कंप्लीट करते हैं थैंक्यू अल्दी वैस्ट